हेलो फ्रेंड्स मैं हूँ लक्ष्मी आप सब का स्वागत है मेरी किचन में आज मैं बनाने चार भी बहुत सिंपल एंटेस्ट्री रेसिपी जो किये भरवालाल मीर्चाचार कोइसे असनी से बना सकते है तो मैं आपको आज इसे कैसे घर में आसनी से बनाया ₹ मैं आपको छल्क ज़ाए अपने दिखाने वाली हैं या पर मैंने 250 ग्राम लाल भरवा पिर्ष्य मिर्शी होते हैं यह थोड़ी सी जाड़ी है जिसमें हम लोग स्टपिंग कर सकते हैं मसाले की ऐसे मैंने मिर्शी आपे ली है इस मिर्श के आमें बीजे निकालनी होगी तो यह मैं आपको बताती हूं इससे कट करते हैं मैंने आपके सीजर ली है इसके एंड मैंने आपके कट जाह से इसे निकल सकते हैं मिर्ची को में इंचाने से इसम एक सुप निपने कर लिया है जेंटिली दोन फिंगर से रोल करना है ताकि ठीज़ भी त है युटी निकल सकते हैं आप चाह साथे चाको षार UN मेहां भीने कर दो है स्टपिंग के लिए मैंने मस्टर्ड सीड लिए राई के दाने सपेद वाले आप चाहे तो कुन से भी ब्लैक या येलो भी ले सकते हैं अच्छे से भून लेते हैं जब तक इसकी कुछ भूना आने लगे राई या पर अच्छे से भून गई है इसे मिक्षर जार में निकाल लेते हैं सेम पैन में हम लोग या पर जीरा भूनेंगे उसके साथ में फनेल सीड निकी सौफ और अजवाइन भी या पर लिए और थोड़े से साबू धन्या भी बनी या पर लिया है इसे अच्छे से रोस्ट करना है हलका सा इनको ज्यादा हमें जलाना नहीं है ताकि इसका कड़व अगर जादा भूनेंगे तो इसका कड़वासा लगता है हम इसे मेडियम आज पर ही भूनेंगे ताकि यह जलना चाहे है अजाँ तो मिक्षचार में निकाल लिया है इसे थोड़ी देर धंडान होने देते हैं फिर इसे कोचली हमें घ्राइंड करना है मैं आपको एक चीज बताना बूल गया है यह पर निम्भू फूल लिया था जो भी मार्केट में आसाने से मिलता है इसे हम अचार में खड़ा साने के लिए उसकरते हैं आप चाहे तो निम्भू भी उसकर सकते हैं थोड़ा सा नमक डालेंगे स्वाद के अच्छे से मिक्स कर अच्छे से मिक्स कर लेते हैं ताकि मासला मारा आचे से बाइंड हो जाए तरफिंग करने में आसानी हो जाए तरफिंग हमारे यह यह पर रेडी है तो आए करते स्टार एक करके सब्सक्राइब अच्छे से में स्टाब करना है ताकि मसाला अंदर तक जाए यह उपर ना रहे जो मिर्शी आम लोगों ने दोनों साइट से कट किया उसमें आसानी से मसाला बर सकते क्योंकि दोनों इंड से भरना है धयान रखना है नीचे से गिरना चाहिए इसे अच्छे से प्रोपर लि अच्छे से तक जाए जाए तक जाए जादा दिन तक हमारा आचा तिंचा है किRa आप , इसे बनी के दुकन को टैट करके रखना है और इसं आसे एकसे 2 वीग के लिए चोड देना है उसके आप इसे आछाल को टेस्ट कर सकते हैं और अगर नमक कम ज़्दा है तो आप इसे बाद में भिड़ा सकते आप इस आप को ookनड्याद करके कर रख सकते हैं अगर आ